Hello everyone, welcome back to my channel kids learning fun. आज हम डिस्कस करने वाले हैं Class 1st EVS Worksheet, यानी कि आज हम डिस्कस करेंगे Environmental Studies के बारे में। सो, यहाँ पे जो Class 1st में बच्चों को EVS में पढ़ाया जाता है उसी की प्रैक्टिस आज हम करने वाले हैं। इस वर्कशीट को आपको लास्ट तक ज़रूर वॉच करना है क्योंकि इसकी हेल्प से आप अपने बच्चों की फाइनल टर्म के एग्जाम की प्रिपरेशन जो है वो बहुत ही इजी तरीके से घर पे अपने बच्चों के साथ कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो फर्स्ट क्वेश्चन हमारा है यहाँ पे join the body part to its name, यानी कि यहाँ पे हमने एक बॉय की पिक्चर को ड्रॉ किया है और साथ में यहाँ पे हमने बॉडी पार्ट्स के नेम लिखे हैं। तो आपको बच्चों को बोलना है कि इन बॉडी पार्ट्स को आपको रीड करना है और अकॉर्डिंग टू that आपको पिक्चर के साथ उनको मैच करना है। तो फर्स्ट नंबर पे हमें दिया गया है E A R ear. Ear का मतलब होता है कान, तो हमें उसको कान के साथ मैच करना है। तो हम यहाँ पे उसको मैच करेंगे। ये बच्चों के जो है वो ईयर है, तो हमने उसको उसके साथ मैच कर लिया है। नेक्स्ट यहाँ पे बॉडी पार्ट हमें दिया गया है H E A D head. तो हेड जो है वो हमारा यहाँ पे है, तो हम इसको इसके साथ मैच करेंगे। नेक्स्ट नंबर पे हमें दिया गया है N E C K neck. Neck का मतलब होता है गर्दन, तो गर्दन है बच्चों यहाँ पे, तो हमें इसको गर्दन के साथ मैच करना है। नेक्स्ट नंबर पे दिया है ई वाई ई आई, आई यानी कि आंख, तो हम इसको इसके साथ मैच करेंगे। A R M arm, arm का मतलब होता है बाजू, तो बाजू कहाँ है बच्चों, यहाँ होती है बाजू, तो हम इसको इसके साथ मैच कर देंगे। N O S E nose, तो नोज हमारी यहाँ पे है। H A N D hand, hand कहाँ है हमारा, यहाँ पे है हाथ, तो हम इसको इसके साथ मैच करेंगे। L E G leg, leg है हमारे यहाँ पे पैर, तो ये हमने मैच कर दिए। C H E S T chest, chest है यहाँ पे, तो इसको इसके साथ मैच करना है। के एन ई ई नी, नी का मतलब होता है घुटना, तो घुटना यहाँ पे होता है बच्चों, जहाँ पे हमारा पैर जो है वो मुड़ता है, यानी जहाँ पे ज्वाइंट होता है उसे हम नी कहते हैं, हिंदी में उसे घुटना कहते हैं। तो यहाँ पे हमारे जो बॉडी पार्ट्स थे उनको हमने अकॉर्डिंग टू पिक्चर उनके साथ मैच कर लिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा how many of each do you have, यानी कि यहाँ पे जो भी हमें बॉडी पार्ट्स दिए गए हैं वो कितने हैं, अकॉर्डिंग टू that हमें यहाँ पे न्यूमरल्स लिखने हैं, यानी कि नंबर लिखने हैं। तो फर्स्ट नंबर पे हमें दिया गया है E A R S ears. Ears का मतलब होता है कान, और हमारे कान कितने होते हैं बच्चों, क्या एक होता है? नहीं, हमारे कान होते हैं two. So we have two ears, तो यहाँ पे हम लिखेंगे two. F I N G E R S fingers, fingers कितनी होती है हमारी, टेन, जिसमें से हमारी एट फिंगर्स होती हैं और टू हमारे थंब होते हैं, लेकिन जब हम बात करते हैं तो उसको हम टेन ही कहते हैं। एन ई सी के नेक, नेक यानी कि गर्दन, वो होती है एक, यानी कि one.
L E G S legs, यहाँ पे वैसे भी ये प्लूरल फॉर्म में लिखा है तो लेग्स हमारे होते हैं two. N O S E nose, nose होती है हमारी one. E Y E S eyes, eyes हमारी होती हैं दो, यानी कि टू। तो हमने हमारे जो भी बॉडी पार्ट्स थे वो जितने जितने हैं अकॉर्डिंग टू that हमने यहाँ पे उनके न्यूमरल्स लिख दिए हैं। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा tick right the correct answer. यहाँ पे हमें कुछ स्टेटमेंट्स दी गई हैं, उन स्टेटमेंट्स को हमने रीड करना है। जो भी स्टेटमेंट सही है उसके आगे टू ऑप्शंस दिए गए हैं, उस पे हमें राइट का निशान लगाना है, यानी कि टिक करना है। तो फर्स्ट क्वेश्चन दिया है I taste with my. A number पे दिया गया है आईज और बी ऑप्शन में हमें दिया गया है टंग। आईज का मतलब होता है आंखें। क्या हम आंखों से टेस्ट करते हैं? नो, आंखों से तो हम देखते हैं, यानी कि सी करते हैं, और टंग से हम लोग टेस्ट करते हैं। सो आंसर आएगा I taste with my tongue. तो यहाँ पे हमें राइट का निशान लगाना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा I hear with my. Hear का मतलब होता है बच्चों सुनना, तो हम किससे सुनते हैं? N O S C nose या फिर E A R S ears, ears से सुनते हैं। सो स्टेटमेंट होगी complete, I hear with my ears. Next question है हमारा question number three, I can feel the softness of a thing with my. Softness यानी कि किसी भी चीज को हम छूते हैं तो किसकी हेल्प से हम छूते हैं? S K I N skin या फिर N O S C nose. Nose से तो हम सूंघते हैं, स्मेल करते हैं, और स्किन की हेल्प से हम लोग उसको टच करके फील करते हैं। तो आंसर आएगा I can feel the softness of a thing with my skin. Next question है I can watch TV with my ears और आईज। ईयर्स से हम लोग क्या करते हैं? हियर करते हैं, सुनते हैं, और आईज से हम लोग वॉच करते हैं, देखते हैं। तो आंसर हमारा करेक्ट होगा बी ऑप्शन। सो कंप्लीट कैसे होगा? I can watch TV with my eyes. Next question है question number four, tick right the correct answer. यहाँ पे हमें कुछ अगेन स्टेटमेंट दी गई हैं, उसके अकॉर्डिंग हमें इनको पढ़ना है और फिर उनको अगेन टिक करना है। We need dash to live and grow. हमें ग्रो करने के लिए, लीव माने जीने के लिए, जिंदा रहने के लिए, और ग्रो मतलब होता है बढ़ना, यानी कि जैसे छोटा बच्चा है वो बढ़ रहा है, उसकी बात हो रही है। नीड का मतलब होता है जरूरत, वी माने हम, we need food to live and grow और वी नीड टॉयज। टॉयज अगर हमें नहीं मिलेगा तो काम चलेगा, लेकिन अगर हमें फूड नहीं मिलेगा, खाना नहीं मिलेगा तो हमें नहीं चलेगा, यानी कि फूड हमें ज्यादा इंपॉर्टेंट है। फूड की हमें जरूरत होती है किस चीज के लिए? लीव एंड ग्रो, यानी कि जिंदा रहने के लिए और बढ़ने के लिए। सो आंसर है फूड।
Food gives us, gives माने देता है, अस माने हमें। फूड का मतलब होता है खाना। फूड गिव्स अस, फूड हमें क्या देता है? वीकनेस या फिर एनर्जी। एनर्जी देता है, ताकत देता है, वीकनेस नहीं देता है, कमजोरी नहीं देता है। फूड गिव्स अस एनर्जी, तो आंसर होगा हमारा बी ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number 3, fruits and green leafy vegetables protect us from. Fruits यानी कि फल, एंड माने और, ग्रीन यानी कि हरी, लीफी वेजिटेबल जो हरी पत्तेदार सब्जियां होती हैं और जो फ्रूट्स होते हैं, प्रोटेक्ट वो हमें सुरक्षा देते हैं। किस चीज से? अस फ्रॉम, किस चीज से सुरक्षा देते हैं? एनिमीज से या फिर डिजीजेस से। क्या वो हमारे दुश्मन है कोई, उससे बचाएंगे? नहीं, जो डिजीजेस होती हैं, हमें जो बीमारियां होती हैं वो उनसे हमें बचाने में हेल्प करते हैं। सो आंसर आएगा बी ऑप्शन, डिजीजेस यानी कि बीमारियां। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 5, fill in the blanks. तो यहाँ पे हमें अगेन रीड आउट करना है एंड जो भी सेंटेंस के लास्ट में जो हमें ब्लैंक्स दिए गए हैं अकॉर्डिंग टू that हमें उनको फिलअप करना है। सो फर्स्ट है we have dinner at. Dinner का मतलब होता है बच्चों रात का खाना। जो भी हम रात में खाना खाते हैं, नाइट में खाना खाते हैं, उसे हम कहते हैं डिनर। तो कहते हैं वी हैव डिनर एट, हम लोग डिनर कब करते हैं? नाइट। सो आंसर आएगा N I G H T night यानी कि रात में। We have breakfast in the, breakfast हम लोग कब करते हैं? जब हम स्कूल जाते हैं। सो सुबह सुबह जो हम लोग खाना खाते हैं ना, थोड़ा बहुत ही स्नैक्स खाते हैं या फिर हम छोटा मोटा खाना खाते हैं स्कूल जाने से पहले, उसे हम कहते हैं मॉर्निंग में ब्रेकफास्ट। तो हम कब करते हैं उसको? सुबह करते हैं। तो उसके लिए हम लिखेंगे M O R more, N I N G ning, morning. We have lunch in the, lunch यानी कि जो खाना होता है जो दोपहर में हम लोग खाते हैं उसे कहते हैं लंच। तो यहाँ पे आएगा afternoon, A F T E R after, N double O N noon. Noon माने बाद में, 12 बजे के बाद में जो भी हम खाना खाते हैं दोपहर के, आफ्टरनून कहलाता है वो, और उसमें हम करते हैं lunch. Milk and eggs help us to, milk जो है और एग्स जो है वो हमें किस चीज में हेल्प करते हैं? ग्रो करने में हेल्प करते हैं, हमें ताकतवर बनाने में हेल्प करते हैं। तो यहाँ हम लिखेंगे to grow. Next question we have fill in the blanks with the correct words. तो यहाँ पे हमें टू टू वर्ड्स दिए गए हैं, जो भी हमें देखने हैं कि करेक्ट हैं वो हमें यहाँ पे आगे लिखने हैं। Cotton clothes keep us, cotton यानी कि सूती, क्लोथ्स माने कि कपड़े, कीप अस हमें बचाते हैं। Cotton clothes keeps us cool या फिर वार्म। कॉटन क्लोथ्स जो है वो समर्स में पहने जाते हैं, गर्मियों में पहने जाते हैं, तो वो हमें ठंडक देते हैं। और यहाँ पे आएगा cool, C O O L cool. Cotton clothes keep us cool.
A raincoat keeps us dash on a rainy day, यानी कि जब बरसात होती है तो रेनकोट हमें किस चीज में हेल्प करता है, ड्राई होने में या फिर वेट होने में। अगर हम रेनकोट नहीं पहनते हैं तो हम लोग वेट हो जाएंगे, गीले हो जाएंगे और बीमार हो जाएंगे। तो रेनकोट हमें हेल्प करता है रेनी डेज में ड्राई रहने में, यानी कि पानी से बचने में। तो आंसर आएगा D R Y, dry. We wear dash clothes in winters. हम वूलन क्लोथ्स पहनते हैं, यानी जो ऊनी कपड़े होते हैं वो हम डालते हैं सर्दियों में। नेक्स्ट क्वेश्चन है we wear cotton clothes in summer और विंटर। हम लोग कॉटन क्लोथ्स कब पहनते हैं? समर्स में पहनते हैं। तो हम यहाँ लिखेंगे S U double M E R summer. We get wool from dash cotton plant और sheep, S H E E P sheep, यानी कि भेड़। सो, आज हम लोगों ने डिस्कस किया है EVS का वर्कशीट और क्लास हमारी फर्स्ट थी। I hope आज की वर्कशीट आप लोगों के लिए हेल्पफुल रही होगी। अगर वीडियो आप लोगों को हेल्पफुल लगी है तो प्लीज़ आपको वीडियो को लाइक करना है, चैनल KidsLearningFun को सब्सक्राइब करना है। Thank you.